युवा-माहाकुम्भ में शामिल होने के लिए इंदोर पहुँचरी मुख्यमंत्री शिवरात सेहर चौहान के पुत्र कारतिके य चौहान ने दबंग न्यूज रिपोर्टर मनीश यदवब से विशेश चरचा की कार्तिके चौहान ने चर्चा में कहा कि युवा महाकुंभ का मुख्य उद्देश्य युवाओ को जागरित करना है इन दोर में निगम चौनाओ में कितने युवाओ को मौका मिलेगा इस पर महापौल प्रत्याशी युवाओ होगा जैसे सवालों की जवाब कार्तिके उन्हें दिये आई है उन समस्याओं को से लड़ने के लिए युवाओ में मोटिवेशन पैदा करने के लिए ये कारेक्रम हम करने जा रहे हैं युवाओ कुम्म में केवल आत्म निर्वर भार्त के जो विचार है मानि पैदान मंत्री का उसको हम सामने रखने जा Crist यह एं सारी चीजह करेंगे और जैसा कि मैंने कहा कि आत्म निर्वर भारत इस निदुक्रम का में फोकस रहे आत्म दिर पर भारत का मतलब ही यह है कि जो वस्तु हैं हम आयात करते हैं जो हम भार से इंपोर्ट करते हैं उन वस्तुओं को हम अपने ही देश में बनाए अपने प्रदेश में बनाए और निश्चित रूप से जब यह वस्तु हमारे प्रदेश में बनेगी अपने देश में बनेगी तो इससे रोजगार पैदा होगा उसकी योज़रा हमारी पार्टी की सरकार बना रही है और यह मैसेज जंता तक पहुचाने का काम हम युवा साथी करें आगामी दिनों निगम चुना होने वाले सब कितने युवा को मोका मिलेगा निगम नगरी नि हम करने वाले लोग एं जैन्डा पार्टी का काम करने वाले लोग यह बाटी क Peng पुत्र कारती के चोहां जिनका सीधे सीधे कहना है कि जो सिवरा सरकारे वो युवाओ के साथ है युवाओ के लिए नहीं नहीं योजनार लाई जाएगी केमरा परसंद मंगे शादो के साथ मनी शादो दमंगनु जिंदोर